दीपावली दीपों का त्यौहार है और दीप जलते हैं बाती से। तो आज हम बनाएंगे रंग बिरंगी बातियाँ। इन बातियों से उजाला तो होगा ही, साथ ही आएगी खूब सारी खुशबू। हम यहाँ पर बिल्कुल घर पे ही मिलने वाले सामान से इन्हें रंगीन और खुशबूदार बनाएंगे, जो कि आपके घर के वातावरण को बहुत ही सुखमय बना देगी। सबसे पहले हम यहाँ पे बाती बनाने के लिए इस तरह की कॉटन लेते हैं, जो कि मार्केट में इजीली अवेलेबल है। ये 10 से 20 रुपये का पैकेट आता है और इसके हम इस तरह से छोटे-छोटे से पीसेस तोड़ लेंगे। तो मैं सबसे पहले फूल बाती बनाना आपको बता रही हूँ। तो बाती हम यहाँ पे छोटी वाली या नॉर्मल वाली ही बाती बनाएंगे। तो उसको इस तरह से दो पार्ट्स में डिवाइड कर दें और जो इसके दोनों जाले आगे वाले जो कॉर्नर्स हैं इन्हें हल्का सा खींच लें, इससे ये पतली हो जाएगी और दोनों को इस तरह से मिक्स कर दें। अब हम यहाँ पे इस तरह से जो बाती जलाने के लिए उसमें दूध से अपनी उंगली को हल्का सा गीला करेंगे। ध्यान रखें कच्चा वाला ठंडा दूध लें और इसे इस तरह से बाती के ऊपर लगाएंगे और इसको इस तरह से रोल कर देंगे। एक ही डायरेक्शन में आप इसे रोल करें, इसे बाती बटना कहते हैं। तो इस तरह से हम यहाँ पे इसे रोल करेंगे और जितनी ये कड़क बनेगी उतना ही अच्छा दीपक जलता है। अब नीचे से हम इसे हल्का सा फ्लैट कर देंगे ताकि जब हम इसे दीपक में रखें तो ये अच्छे से खड़ी हो जाए। तो इस तरह से हमारी ये बहुत ही इजी सी सिंपल सी बाती बनके तैयार हो गई है, जिसे आप दीपक में और रेगुलर पूजा के टाइम यूज़ कर सकते हैं। अब हम बनाएंगे सेकंड बाती, जो कि लंबी पूजा यानी जिसमें कि थोड़ा लंबा टाइम लगता है, हमें लंबी टाइम तक उसे जलाना है, तो उसके लिए हम थोड़ी सी बड़ी बाती बनाएंगे। सेम वैसे ही आप रुई का एक टुकड़ा ले लीजिए और इसके दोनों साइड से इसी तरह से हमें हल्का सा खींच लेना है, जिससे कि हम बाती को बट सकें। तो इस तरह से आप चाहें तो यहाँ पे इसका और भी लंबा ले सकते हैं, यानी बड़ा टुकड़ा तोड़ सकते हैं। अब हम इन दोनों के सेंटर में जो पार्ट है वहाँ पे एक छोटा सा रुई का गोला इस तरह से बनाएंगे और इस तरह से गोला बना के सेंटर में हम रख देंगे। ऐसा इसलिए कि जब हम इस बाती को जलाएंगे और घी या तेल में रखेंगे तो तेल या घी सोख लेगा और उससे बाती लंबे समय तक जलती रहती है। अब हमने जो ऊपर का ये पार्ट है इसे दूध की उंगली से हल्का सा गीला करके वापस से इसे यहाँ पे ट्विस्ट कर देंगे और एक ही डायरेक्शन में आप इसे यहाँ पे ट्विस्ट करें ताकि ये कड़क हो जाए और दूध का हाथ लगा के ही इस तरह से आपको यहाँ बाती बनानी है। तो नीचे तो हमने यहाँ पे से बीच में स्पेस देकर रुई भर दी थी, ऊपर से हम बाती को वापस से लंबा करेंगे। तो एक वापस से कॉटन का टुकड़ा लें और उसे वापस से इस तरह से आप ऊपर जोड़ते हुए इसे लंबा कर सकते हैं। तो जितनी लंबी आपको बाती चाहिए इस तरह से टुकड़े जोड़ जोड़ के आप इसे लंबा कर सकते हैं। तो इस तरह से हमारी लंबे समय तक चलने वाली बाती तैयार हो चुकी है। हल्का सा हाथ पे ज़रूर इसे फ्लैट करें ताकि दीपक में अच्छे से खड़ी हो पाए। तो देखिए हमारी ये बड़ी वाली बाती जो कि बड़ी पूजा में काम आती है तैयार हो चुकी है।
अब मैं आपको यहाँ पर इस बातियों को डिफरेंट डिफरेंट कलर और खुशबूदार बनाने के लिए आपको यहाँ पे इसे बता रही हूँ। तो सेम जैसे हमने बातियाँ बनाई थी वैसी ही बाती बना लीजिए। फ्रेंड्स, मेरी दादी इस तरह से बातियाँ बनाती थी, तो दादी नानी को ही हम इस तरह का काम देते थे और ये बातियाँ बहुत ही लंबे समय तक चलती हैं और बहुत ही खुशबू भी देती हैं। अब मैंने यहाँ पे हल्दी ली है, हल्दी में थोड़ा सा हम पानी डाल देंगे और पानी डाल के इसे हल्का सा हम इस तरह से घोल लेने के बाद में इस तरह से बाती के जो ऊपर का हमने जो बट लगाया था, यानी जो ऊपर का पॉइंटेड हिस्सा है, इसे इस तरह से यहाँ पर इसे लपेट देंगे। इससे ये देखने में तो खूबसूरत लगती है, जब ये जलेगी तो भी ये काफ़ी आपके जो एटमॉस्फेयर को खुशबूदार और हेल्दी बना देती है। अब हम सेकंड बाती बनाएंगे, उसे भी नॉर्मल जैसे हमने बाती बनाई थी वैसे ही बना लीजिए। तो ज़रूरी नहीं है कि आप ये छोटी बाती के साथ ही करें, बड़ी वाली बाती के साथ भी आप इस जो मैं यहाँ पे बता रही हूँ कलर से या फिर मतलब हल्दी से दूसरी चीज़ों से वह कर सकते हैं। अब ये है कुमकुम, तो कुमकुम को भी मैं इसी तरह से पानी से हल्का सा घोल लूँगी और ध्यान रखें बहुत पतला ना रखें, नहीं तो जो बाती है वो गीली हो जाएगी। हमें इसे थोड़ा गाढ़ा ही घोलना है, बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालें। और इस तरह से देखिए हमने कुमकुम से भी यहाँ पे इसे रंगीन कर लिया है और इस तरह से इस बनाकर इसे भी हल्का सा सूखने दें। हाँ, ध्यान रखें इन्हें हल्का सा आप खुले में ही छोड़ दें आधा घंटे के लिए, ताकि ये अच्छे से सूख जाए। अब हम यहाँ पर और तीसरी बाती बना रहे हैं, तो उसको भी सेम इसी तरह से दोनों साइड से इसके कॉर्नर्स निकाल लीजिए। बहुत ही सिंपल तरीका है बाती बनाने का, कोई आपको इसमें स्पेशल इक्विपमेंट की ज़रूरत नहीं है। बस जब भी आप फ्री बैठे हैं तब आप ये बना सकते हैं। अब मैंने केसर को थोड़ा सा पानी में या दूध में घोल लिया था और इससे बहुत ही अच्छी खुशबू आती है फ्रेंड्स। तो मुझे केसर का फ्लेवर वैसे ही बहुत पसंद है, तो मैं ये केसर की बाती आपको बना के बता रही हूँ। लक्ष्मी जी को आप केसर की बाती चढ़ाएंगे तो कहा जाता है कि लक्ष्मी जी को केसर का इस तरह से चढ़ाना चाहिए, तो लक्ष्य धन वैभव लक्ष्मी के लिए तो आप इस केसर बाती को ज़रूर बनाएं। तो इस तरह से हमारी ये कुछ बातियाँ तैयार हो चुकी हैं। अब कुछ बाती ऐसी होती हैं कि जिसको हम हेल्थ बेनिफिट के लिए भी बना सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे कुछ की कपूर लिया है जो पूजा में यूज़ होता है, इसे हम हल्का सा क्रश कर लेंगे। इससे खुशबू तो साथ हो सा, सही आती ही अच्छी आती है, लेकिन साथ ही ये जो आसपास के मच्छर हैं या जो बदबू है या जो नेगेटिव एनर्जी है उसको भी दूर करती है। तो जो हमने बाती नॉर्मल वाली बना रखी थी उसके ऊपर इस तरह से कपूर को क्रश करके हम यहाँ पर इस तरह से लगा देंगे। तो ये कपूर जितना बारीक होगा उतने अच्छे से इस पर लगेगा और जब बाती हल्की सी गीली हो तभी हमें इसके ऊपर इसे लगा लेना है और लगा के इसे सुखा के आप डिब्बों में आराम से स्टोर करके रख सकते हैं। अब मैं आपको फूल बाती के बाद में लंबी वाली बाती बनाना बता रही हूँ जो कि दीपावली पर स्पेशली बनाई जाती है। तो इस तरह से जो हमने रुई ली है उसको इस तरह से तोड़ लीजिए और लंबे लंबे पार्ट्स में इस तरह से डिवाइड कर दीजिए, क्योंकि बहुत ज़्यादा मोटी नहीं बनती हैं। तो इस तरह से एक बार टुकड़ा हम तोड़ेंगे उसमें चार से पाँच बाती इजीली बन जाती है। तो जब भी आप फ्री हो इस तरह से घर पे बातियाँ आराम से बनाकर रख सकते हैं। मैं ऐसे ही करती हूँ, बना के एक बार रख देती हूँ और रेगुलर पूजा में यूज़ होती रहती है। अब हथेली पे इस तरह से बाती जो रुई का पार्ट है वो रखें और हथेली पे हल्का सा दूध लगा लें और हम दूसरी हथेली से इसे इस तरह से ट्विस्ट करेंगे या बल देंगे कि ये इस तरह से ये हार्ड होती जाएगी और ये रोल होती जाएगी। तो आप देख सकते हैं इसको मैं सेंटर से स्टार्ट किया था और धीरे धीरे मैं एक साइड, पहले एक साइड से कर रही हूँ फिर दूसरे साइड से। बिल्कुल यही तरीका है मेरी दादी और मम्मी का बाती बनाने का। तो इस तरह से बहुत ही बढ़िया बाती बनती है और दीपक बहुत लंबे समय तक चलता है। तो आप इस बार इन बातियों को ज़रूर बनाएं, अपने घर को सुखमय, खुशबूदार और बहुत ही पॉजिटिव एनर्जी से भर दें। मैंने ये लक्ष्मी दीपक के लिए भी बड़ी वाली बाती बनाई है। तो इस तरह से दीपक में मैंने पहले से ही तेल भर दिया था, उसमें बाती को रखें, कुछ मिनट तक इन्हें इस तरह से ही तेल में डूबे रहने दें। उसके बाद दीपक जलाएंगे तो बाती अच्छे से जलती है, रोशनी बहुत ही बढ़िया देती है। तो इस दिवाली बातियों को घर पे बनाएं और अपने घर को पॉजिटिव एनर्जी से भर दें। हैप्पी दिवाली।